Hey, what's good everybody, welcome to this another podcast of Design Daily. So ये पॉडकास्ट में हम बात करने वाले salary of architect as an architect student आप कितना अर्न कर सकते हो इंटर्नशिप में, एज एन architect क्या सैलरी होती है आफ्टर ग्रेजुएशन, और बहुत सारे ऐसे डाउट्स जो मेरे को आपके कमेंट्स बॉक्स में मिलते हैं। सो, इस सारे डाउट को आज खत्म करते हैं और ये वीडियो होने वाली एक ऐसी स्टैंडर्ड वीडियो, एक ऐसी वीडियो जो आपके सारे डाउट्स को क्लियर करेगी। और अगर आपको किसी भी तरीके से डर लग रहा है architecture फील्ड का, या फिर अगर आप सोच रहे हो architecture में आने का और कुछ ऐसे पॉइंट्स की वजह से आप नहीं आ पा रहे हो, सो ये वीडियो आपके सारे डाउट्स क्लियर करने वाले हैं। सो अगर आप इस चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कॉमेंट करो और मुझे ज़रूर बताओ कि आपको कंटेंट कैसे लगा। So without wasting any time let's get start. But हमारी फील्ड अच्छी क्यों है, मैं ये आज से आपको बताना चाहता हूँ। यहाँ पे ऐसा नहीं कि राजा का बेटा सिर्फ राजा बनेगा, जिसमें कैपेबिलिटी है वही राजा बनेगा। तो सबसे पहले बात मैं करूंगा एज एन architecture स्टूडेंट। देखो, architecture जो होता है वो पाँच साल का कोर्स होता है बेसिकली। सो अगर आप ट्वेल्थ में हो या फिर इलेवेंथ में हो और या फिर जिस भी, अगर आप architecture में आने के हो, तो सबसे पहले हम ये वाली कैटेगरी के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखो, सबसे पहले तो ये समझ लो कि यार ये जो फील्ड है वो सिर्फ आर्ट रिलेटेड नहीं है या फिर डिजाइन रिलेटेड नहीं है। तो स्पेसिफाइड मत करो किसी भी पर्टिकुलर, किसी ने बता दिया कि यहाँ पे सिर्फ प्लान बनाया जाता है, घर के एलिवेशंस बनाया जाता है, घर को डिजाइन किया जाता है, तो बिल्कुल ऐसा नहीं है। ऑब्वियसली ये architecture का एक पार्ट है, बट architecture अपने आप में बहुत ही बड़ा है। architecture को हम लोग सिंगल डेफिनेशन में खत्म नहीं कर सकते, बहुत तरीके के आर्किटेक्चर्स होते हैं यार। मतलब मैं अगर बात करूं बुक की, मतलब स्पेसिफाइड ये बुक जो है, ये बुक एक architecture है, इसमें कुछ एक डिजाइन है। मतलब ये जो मैं जिस बेसिकली ये चेयर, ये एक प्रोडक्ट है, ये आपका architecture है। तो हर एक चीज में अपने आप में architecture है। architecture में प्रोडक्ट डिजाइनिंग होती है, architecture में आप एज एन ग्राफिक डिजाइनर काम कर सकते हो, सेट डिजाइनर काम कर सकते हो, बहुत सारी अपॉर्चुनिटी है, बहुत कुछ है। तो अपॉर्चुनिटी वाली बात तो है नहीं, यहाँ पे मेन है पैशन। तो खुद से दोगलापन मत करो कि बॉस मैं यहाँ पे भी हूँ वहां पे भी हूँ, तो खुद को स्पेसिफाइड रखो, जो तुम्हारा पैशन है उसके तरफ जाओ। क्या सही में तुम्हारा पैशन है architecture की तरफ, या फिर किसी ने कह दिया, चाचा के मौसी के भाई ने कह दिया कि architecture में पैसा है, मेरा किसी आ, मेरे जो चाचा है वो पचास लाख रुपए महीना कमा रहे हैं एज एन architect, तो भैया पचास लाख रुपए पहले दिन में नहीं कमाया ना, पचास लाख में पहुंचने तक ये जर्नी होती है ना, वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होती है। या फिर किसी ने कह दिया कि architecture में मेरे चाचा के भाई ने architecture किया, वो पैसे नहीं कमा रहा है, घर पे पड़ा है, या फिर मेरी दीदी ने architecture किया है, वो तो कुछ कर ही नहीं रही है भाई, बहुत बेकार से फील्ड है। तो स्पेसिफाइड मत करो। आज के टाइम पे जितना architecture में स्कोप है उतना ही बाकी फील्ड्स का भी स्कोप है। बेसिकली अगर मैं बात करूं कि इंडस्ट्रियल, या फिर हम लोग बात करते हैं इंजीनियरिंग में, इंजीनियरिंग में जैसे I T C S होता है, वैसे ही भाई architecture में ये फील्ड्स होती है, लाइक बेसिकली कंस्ट्रक्शन वाली, बहुत स्कोप है। अगर आप खुद से आ, मतलब मैं कह सकता हूँ कि अगर खुद से आप काम करना चाहोगे, खुद से अगर आपका पैशन है और आपको यहाँ पे दिन रात मेहनत करना चाहते हो, सो यहाँ पे बहुत पैसा है, बहुत अपॉर्चुनिटी है।
तो मैं क्लियर क्लियर करूँगा कि ट्वेल्थ में हो, ड्राइंग अच्छी है नहीं है कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस ड्राइंग में इंटरेस्ट होना चाहिए, क्योंकि as an designer, as an artist आप जो भी सोचोगे पेन पेपर तो बनाओगे ना, तो जो बनाने वाली प्रोसेस है उसमें मजा आना चाहिए, वो इंपॉर्टेंट है। तो एक तो ड्राइंग में इंटरेस्ट होना चाहिए, दूसरी चीज़ है कि ये जो प्लान्स होते हैं, घर को देख के प्यार आना चाहिए, प्रोडक्ट्स को देख के प्यार आना चाहिए, आप इसकी बनावटी बिल्डअप जो चीज़ है इसके ऊपर आप फोकस करो बेसिकली। कि मतलब अगर आपको सच में ये चीज़ें बहुत पसंद आ रही है कि यार ये घर कैसे बना होगा, ये सारी चीज़ें, मतलब वे ऑफ इंटरेस्ट कह सकते हैं, घर डिज़ाइन करने में इंटरेस्ट, घर, घर का इंटीरियर, ये सारी चीज़ें, तो आप ऑब्वियसली वेलकम टू architecture. तो इसके बाद क्या होता है कि ये प्रोसेस होती है पाँच साल। अब ये पाँच साल में जब आप पढ़ते हो तो इंजीनियरिंग वाला कोई सीन नहीं कि आप इंजीनियरिंग कॉलेज में आपको बताया जा रहा है कि बॉस आप, अ, अब मैं कोडिंग की बात करता हूँ, हम लोग बात करते हैं आईटी या फिर सीएस ब्रांच की, तो फर्स्ट ईयर तो सबका कॉमन होता है, ये सबको ही पता है। सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में आते तक आप स्पेसिफिकेशंस में आ जाते हो और आप अपने आप को एक लेवल अप कर देते हो, मतलब आप कोडिंग सीखते हो, आप प्रोग्रामिंग सीखते हो, अलग अलग लैंग्वेजेस सीखते हो। क्यों? क्योंकि फोर्थ ईयर में बॉस प्लेसमेंट्स आने वाली होती है। तो काफी इंजीनियरिंग स्टूडेंट जो आज के टाइम पे बहुत अपडेटेड हो गए, तो वो क्या करते हैं, सेकेंड ईयर थर्ड ईयर से ही इंटर्नशिप स्टार्ट कर देते हैं। मतलब फर्स्ट ईयर में ऑब्वियसली दे नो दैट कि उनको कोडिंग करना है फोर्थ ईयर में जाके, थर्ड ईयर में जाके, तो वो क्या करते हैं, जैसे इंजीनियरिंग ले लेते हैं, कोडिंग करना स्टार्ट कर देते हैं, फर्स्ट ईयर से सीखना चालू कर देते हैं। तो वो एज एन इंटर्न कहीं पे काम करते हैं और उसके बाद प्लेसमेंट्स ले लेते हैं। हमारे इसमें ऐसा कोई सीन नहीं है। फर्स्ट ईयर में आ गए तो फर्स्ट ईयर में तो बेसिक होता है, सेकंड थर्ड ईयर में हम लोग जो भी कंस्ट्रक्शन मटेरियल्स टेक्नोलॉजी सीखते हैं, जो भी जो भी चीजें सब्जेक्ट्स को लेकर हम लोग जो अपना पूरा एकेडमिक्स टेक्नोलॉजी मतलब एकेडमिक्स का किताबी दिमाग हम जो अपने दिमाग में लाते हैं, वो फोर्थ ईयर में सेवन सेमेस्टर का एट और नाइन सेमेस्टर जो होती है वो होती है इंटर्नशिप। तो अब जाते तो क्या छह महीने सही में काफी है सीखने के लिए। भाई सबसे पहले आप जाके तो ड्राफ्ट ही करोगे, कुछ कुछ ड्राफ्ट मतलब ऑटोगेट में जाके सिर्फ ड्राफ्ट ही कर रहे हो, मतलब ऑफिस में जाके सिर्फ ड्राफ्ट ही कर रहे हो, ऐसा कुछ कुछ ऑफिस में तो ऐसा हो जाएगा, मतलब डायरेक्ट ऑन साइट पे छह महीने इनफ नहीं है बॉस। यहाँ पे लोगों को architecture होने के बाद प्रैक्टिसिंग में तीन तीन चार चार साल लग जाते हैं पूरा काम समझने में, सीखने में, तो छह महीने तो इनफ नहीं है। तो अब क्या हो रहा है कि बेसिकली आप एक्सपेक्ट क्या कर रहे हो कि मैं बहुत पैसा कमाने वाला हूँ, या फिर देखो ये चीजें नहीं, ये जो है ना तुम्हारा जो सोच है कि बेसिकली मैं चार साल काम कर लूंगा फिर खुद की फर्म डालूंगा, तो बस यहाँ पे ये चीज़ नहीं चलती है कि ग्रेजुएशन कर लिए मैं चार साल किसी के अंडर जॉब करूंगा और फिर खुद का फर्म डाल दूंगा। ये प्रोसेस ही गलत है, थॉट प्रोसेस ही गलत है। किसी से दोस्त से सुन लिया, किसी से सुन लिया, ये चीजें ही नहीं है। यहाँ पे पांच साल आप एकेडमिक्स में घिसोगे, पांच साल सिर्फ एकेडमिक्स होने वाला है। बहुत से कम कॉलेज है जो साइट विजिट करवाएंगे और प्रैक्टिकली हर एक चीज को डिटेल आउट करवाएंगे। तो एज एन architecture स्टूडेंट ये जिम्मेदारी आपकी बनती है कि अगर आप नासा नहीं कर रहे हो तो आपको इंटर्नशिप करनी चाहिए फर्स्ट ईयर से, ताकि क्या होगा कि आपको ऑन साइट का प्रैक्टिकल नॉलेज बहुत ज़्यादा आएगा, बहुत ही ज़्यादा नॉलेज आएगा। मैं कर रहा हूँ, मैं सेकेंड ईयर से ही इंटर्नशिप कर रहा हूँ और आ, मैंने चीज़ों को समझा, परखा और मुझे आता नहीं है सब कुछ, But I am in that process, learning process पे हूँ, तो I am that much able to draft a plan for my client. तो आज के टाइम पे मैं खुद की साइट भी कर रहा हूँ, मतलब मेरे पास आ, मैंने हम मतलब बेसिकली पहचान से बेसिकली हमारे हम लोग ने एक छोटी सी टीम तैयार की जिसमें मेरे एक सिविल इंजीनियर्स है और बाकी मेरे कुछ लेबर्स वर्कर्स है, और basically as an architect I am handling the site. Obviously बाकी वो चीज़ अलग है कि हम लोग अभी मैं architect नहीं हूँ, बट हमें अगर काम आता है तो हम साइट पे काम कर सकते हैं। तो एज एन architecture स्टूडेंट आपको ये चीज़ करनी चाहिए कि आप फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर से ही इंटर्नशिप कर रहे हो। मतलब अब इसके लिए सॉफ्टवेयर आने चाहिए, तो सॉफ्टवेयर के लिए मैंने एक अलग सी वीडियो बनाई है और वो क्यों इंपॉर्टेंट है वो मैं इस वीडियो में कवर नहीं करने वाला क्योंकि ऑलरेडी मैं वो वीडियो बना चुका हूँ। तो आई बटन पे वो वीडियो आ रही होगी या लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, सो वीडियो जाके देखो, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो अब क्या हो रहा है कि बेसिकली आप तो पाँच साल पढ़ रहे हो, छः महीने आप इंटर्नशिप करके आ गए, तो खुद को आप अगर architect समझ रहे हो तो आप बेवकूफ़ हो बेसिकली। और आप समझ रहे हो कि मुझे डायरेक्ट कोई भी फर्म या फिर कोई भी ऑफिस कोई भी कंपनी मुझे पचास हज़ार या साठ हज़ार की जॉब दे देंगी, तो बॉस आप बहुत नकली गेम में हो, नकली वर्चुअल दुनिया में निकलो बाहर, ऐसा कुछ भी नहीं है architecture में। अगर बेसिक बेसिक में बात करूँ तो ग्रेजुएशन के बाद एक कोई भी फर्म या ऑफिस आपको मैक्स टू मैक्स बीस हज़ार रुपये पे करेगा, वो भी फ्रेशर। अरे आप मुझे ये बताओ कि आप आपने पाँच साल कोई भी साइट पे काम नहीं किया, आपको प्रैक्टिकल कोई भी नॉलेज नहीं है, ऑन साइट कोई भी नॉलेज नहीं है। अब आप किसी भी ऑफिस में जा रहे हो तो आप काम कैसे करोगे? मैंने वही एग्जांपल जो बेसिकली IT industry वालों का दिया, सॉफ्टवेयर इंजीनियर वालों का दिया, उन लोग तो ऑलरेडी उन लोग ने अपने सॉफ्टवेयर पे कमांड की कोडिंग सीखा, इंटर्नशिप की आता है, इस वजह से उन लोग ने जॉब अपॉर्चुनिटीज की और अब वो कंपनी में जॉब कर रहे हैं। तो हमारा तो ऐसा कोई सीन ही नहीं था, हमने पाँच साल सिर्फ एकेडमिक्स पे घिसा, पाँच साल सिर्फ हम लोग पढ़ते गए, हम कॉलेज के प्रोजेक्ट्स को ही अपना स्टैंडर्ड लेके चल रहे थे। तो बिल्कुल ऐसा नहीं है। देखो कॉलेज के प्रोजेक्ट्स और लाइफ प्रोजेक्ट बहुत अलग है। मैं ये अगर ख्याली दुनिया अगर आप होगी तो यहाँ से निकलो, बहुत अलग है। आप इसको स्टैंडर्डाइज मत करके चलो कि अगर मैंने कॉलेज के प्रोजेक्ट कर लिया तो मैं बाहर के भी प्रोजेक्ट कर लूंगा, टोटली डिफरेंट थिंग। हाँ बहुत जगह आपको ऑब्वियसली कॉलेज में हो, architecture कर रहे हो, फर्स्ट सेकेंड ईयर में आप निकले, थर्ड ईयर से निकले, उसके बाद काफ़ी नॉलेज हो जाएगा कि आप डिज़ाइन कैसे कर सकते हो। बट ऑन प्रैक्टिकल साइड बहुत सी चीज़ें बदल जाती है, मटेरियल्स बदल जाते हैं। आप फिर कर्व्स में कई कई जगह तो आप अब अगर आप घर डिजाइन करो तो आप कर्व में नहीं घर खेल सकते। आप जो कर्व्स में आप डिजाइन करते हो डिजाइन में, या फिर आप किसी फॉर्म में बेसिकली जा रहे हो तो आप ये सब नहीं कर सकते। मतलब कोई अलग सा ही फॉर्म ले लिया, ये सब नहीं। एक क्लाइंट होता है हमारे डिजाइन में, हमें एक डिजाइन प्रिंसिपल होता है, उसके आ, मतलब डिजाइन प्रॉब्लम होता है, उसके बेसिस पे हम लोग बेसिकली काम करते हैं। कॉलेज में बेस, ये कॉलेज बेस हो गया, बट यहाँ पे क्या है, हमें एक ऑन साइट काम करना है। हमारे पास एक क्लाइंट है जो घर पे पैसे लगाने वाला है, जो हमें पैसे दे रहा है, चार्ज कर रहा है, और हमें उसके हिसाब से घर बनाना है। तो हमें उसके हिसाब से उसको कन्विंस करके हम कितना अच्छे से अच्छा एक घर बना सकते हैं, वो एज एन architect का काम है।
तो बेसिकली तुमने पाँच साल सीखे नहीं, पाँच साल तुम्हें पता ही नहीं कि साइट पे कैसे काम जाता है, तो तुम क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो कि मुझे लाखों की जॉब मिलेगी? बिल्कुल नहीं। अगर हाँ तुम्हें टैलेंट है और तुम, तुम्हें काम आता है तो ऑब्वियसली सामने वाला जो फर्म वाला है वो भी बुद्धू नहीं बैठा है, क्योंकि वो भी बहुत साल से मार्केट में काम कर रहा है, वो architect जो तुम्हें जॉब देगा तो उसे पता है तुम्हारा इंटरव्यू, वो तुम्हारा इंटरव्यू लेगा, तुम्हारा काम दिखेगा। ऑब्वियसली तुमने जो फर्स्ट सेकंड ईयर में लाइव प्रोजेक्ट्स किए होगे आप उसको दिखाओगे, वो आपको, वो आपके प्रोजेक्ट्स चेक करेगा जेन्युइन है या नहीं है, उसके बाद कैसे काम किया है आपने। ऑब्वियसली देखो इन स्टार्टिंग ऑफ प्रोसेस काम बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है, क्योंकि आप सीखते हो। आप देखो फिर उसके बाद क्या होता है कि आप धीरे धीरे जैसे जैसे बढ़ते हो आपको लगता है कि हाँ मुझे तो ये भी करना चाहिए था, मुझे भी करना चाहिए, तो आप धीरे धीरे जैसे जैसे आपको काम मिलता है या फिर एज एन इंटर्न जहाँ पे भी आप काम करते हो वहाँ पे आप अपना हंड्रेड परसेंट देते हो। तो एज एन architecture स्टूडेंट अगर आप बिजनेस माइंडेड नहीं हो तो बॉस यहाँ पे एक गेम अलग हो जाती है, क्योंकि architecture के बाद एक वही गेम होती है जो आपको हायर लेवल पे लेके आता है, वो होता है बिजनेस। और एज एन एंटरप्रेन्योर, जैसे मैं, मैं एक एंटरप्रेन्योर हूँ, साइड बाय साइड मैं एक बिजनेसमैन हूँ, ऐसे काफ़ी सारे लोग होते हैं architecture फील्ड में। architecture के बाद कोई लोग स्टार्टअप स्टार्ट कर देते हैं, कोई खुद का फर्म स्टार्ट कर दे, आ, कर देते हैं। बट क्या होता है कि ऑब्वियसली आपको काम सीखना पड़ता है, architecture प्रैक्टिसिंग करनी पड़ती है। तो पाँच साल होने के बाद अगर हाँ, एक और सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वह कि अगर मैं मास्टर्स कर लूंगा भाई तो क्या मेरी जॉब, क्या मेरी जॉब में मुझे सैलरी ज़्यादा मिलेगी? तो ये चीज़ें ही अलग है। देखो ये तुम्हारे, तुम पे और वो स्पेसिफिक बंदे पे कि उसे अर्बन डिजाइनर की जरूरत है या नहीं है, वो चीज़ पे डिपेंड होता है, या उसे लैंडस्केपर की जरूरत है या नहीं है, उसे सिटी प्लानर की जरूरत है या नहीं है, वो उस पर डिपेंड करता है। तो आज के टाइम में बेसिकली आप ये लोगों मास्टर्स is kind of कि आपको कितना एजुकेट, एजुकेशन चाहिए हायर लेवल पे और आपको कितना नॉलेज गेन करना है। यहाँ पे मार्केट में ऐसे भी लोग हैं जो as an landscaper, as an urban designer बहुत ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं और ऐसे भी लोग हैं जो पैसा ही नहीं कमा रहे हैं। तो डिफरेंस समझो। और ऐसे भी लोग हैं जो आ, कहीं ना कहीं अर्बन डिजाइनर जो मास्टर्स करके बैठे, उनसे जो सिर्फ जो जिन्होंने मास्टर नहीं किया, सिंपल ग्रेजुएशन किया है, उनसे भी ज़्यादा पैसे कमा रहे हैं, सिर्फ सिंपल ग्रेजुएशन जिसने किया है। तो यहाँ पे मिथ हटा दो, यहाँ पे पैसों का बैरियर लाओ ही मत, यहाँ पे पैशन के लिए काम करो। अगर आप जॉब कर रहे हो कहीं पे एज एन इंटर्न या फिर एज एन इंटर्नशिप कहीं पे भी कर रहे हो, एज एन जॉब या फिर एम्प्लॉय जहाँ पे भी हो, वहां पे सबसे पहले अच्छा एम्प्लॉय बनो, तभी जाके बॉस बन पाओगे, खुद का फर्म में अच्छे से हैंडल कर पाओगे। तो अभी अगर आप फर्स्ट सेकंड ईयर में, थर्ड ईयर में, फोर्थ ईयर में, जिस भी ईयर में हो भाई, या फिर architecture में एडमिशन लेने के, तो ये चीज़ समझ लो कि यहाँ पे पैसे का तो यही गेम है। स्टार्टिंग में मैक्स फर्स्ट ईयर सेकंड, जब आप फर्स्ट ईयर में जब जाओगे, लाइक ग्रेजुएशन होने का जब आपका पहला साल रहेगा जॉब का, तो आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते पचास से साठ हज़ार की जॉब। आपको बीस, पंद्रह, बारह, किसी किसी फर्म में तो दस हज़ार भी मिल सकते हैं, डिपेंड्स ऑन फर्म और डिपेंड्स ऑन कि आपको कितना आता है।
तो कम से कम आपको चार साल तो सीखना है बॉस, क्योंकि आप कर तो जॉब ही रहे हो। तो आप कंपेयर खुद को बिजनेसमैन से नहीं कर सकते या फिर किसी दोस्त से नहीं कर सकते कि मेरा दोस्त आज इंजीनियर है और ये मुझसे ज्यादा कमा रहा है। तो there are kind of difference यार। तो खुद में खुश रहो पहली चीज तो। अब आप कर तो जॉब रहे हो, तो खुद को बिजनेसमैन से कंपेयर मत करना कि यार ये तो इतना पैसे कमा रहा है, ऐसा पैसे कमा रहा है। हो सकता है किसी आपके दोस्त के पापा architect हो और वो उसने अपने पापा की बिजनेस लीगेसी संभाल ली। ऑब्वियस सी बात है उसके पास नेटवर्क बना हुआ है, वो ऑब्वियस सी बात है कि वो काम करेगा, उसको काफी ज्यादा प्रोजेक्ट्स मिलेंगे और बैकग्राउंड रहेगा तो कहीं ना कहीं ये नहीं कह सकता कि काम अच्छा ही होगा, बट कॉन्टेक्ट है तो काम मिलेगा। बट हमारी फील्ड अच्छी क्यों है, मैं ये आज आपको बताना चाहता हूँ। यहाँ पे ऐसा नहीं कि राजा का बेटा सिर्फ राजा बनेगा, जिसमें कैपेबिलिटी है वही राजा बनेगा। तो द थिंग इज कि बॉस अगर आपका काम अच्छा है तो रिकमेंडेशन क्लाइंट करेगा ही करेगा दूसरों को। अगर आपने उसको सेटिस्फाई किया, आपको उसकी जो भी नीड्स थी, उसके जो भी की पॉइंट्स है और उसने उसके बेसिस पे आपने उसका घर बना के दिया और वो अगर सेटिस्फाइड तो ऑब्वियस बात है कि वो सामने रिकमेंड करेगा, वो बोलेगा कि ये architect है, फलाना फलाना architect है जिन्होंने मेरा घर बनाया। ऑब्वियसली ये नेटवर्क्स आपके धीरे धीरे बढ़ते रहेंगे। तो यहाँ पे मार्केट में काम करने के लिए, सस्टेन करने के लिए बहुत ही स्किल डेवलप करने की जरूरत है। काइंड ऑफ कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होनी चाहिए, आपका प्रेजेंटेशन स्किल अच्छी होनी चाहिए, खुद को प्रेजेंट करने का तरीका अच्छा अच्छा होना चाहिए। दूसरी चीज आपका काम अच्छा होना चाहिए, क्योंकि मार्केट में बोलता है सिर्फ काम, और जब काम बोलेगा तभी नाम बनेगा। तो अभी ख्याली पुलाव मत पकाओ, ज्यादा टेंशन मत लो। अगर आप architecture में आ गए हो तो ये मत सोचो कि मैं बर्बाद हो गया हूँ, मेरा कुछ भी नहीं होना। देखो बॉस, मेहनत करो, बहुत समय लगता है, बट जब इन प्रोसेस से गुजरोगे, एक जेन्युइन प्रोसेस से गुजरोगे, तब एंड रिजल्ट जो होगा वो बहुत ही जबरदस्त होगा। किसी के बोलने में मत जाओ कि कुछ नहीं होता, ये फील्ड बहुत जबरदस्त है, काफी अपॉर्चुनिटी आने वाले टाइम पे। रियल एस्टेट बहुत धीरे धीरे जल्दी जल्दी ग्रो हो रहा है, इंडिया बहुत ग्रो हो रहा है आज के टाइम पे। तो हर एक इंसान चाहता है कि मेरा घर हर एक दूसरे इंसान से अच्छा हो, और ऑब्वियसली हमारी एज एन architect की वैल्यू भी इंडिया में बढ़ रही है, और ये हम लोगों को ही मिलके बढ़ाना पड़ेगा। तो मार्केट में हमें और अच्छे से काम करना है, तो ये मत समझो कि कम पैसा मिल रहा है तो ये फील्ड खराब है, भाई नहीं, ये एक प्रोसेस है जहाँ पे धीरे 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 आप जाते हो। जितना एक्सपीरियंस रहेगा, अगर आपको सिर्फ जॉब करनी है तो आप बहुत अच्छा पैसा भी कमा सकते हो इन अ लॉन्ग टर्म। मतलब अलग अलग कंपनीज है यहाँ पे, कुछ कुछ तो जैसे टेक कंपनीज होती है उस टाइप की भी कंपनीज दिल्ली या फिर गुड़गांव में है, जहाँ पे सिर्फ आप मतलब बाहर कंपनी से जुड़े हो, आप सिर्फ ड्राफ्ट करके दे रहे हो। तो नाइन टू फाइव जॉब वाला भी सिस्टम यहाँ पे है, सिर्फ एज एन ड्राफ्टमैनशिप। तो आ, काफ़ी चीज़ें एक्सप्लोर करो इस फील्ड को, ऐसा नहीं कि सिर्फ आप पेमेंट की तरफ जा रहे हो, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है ऐसा सोच रहे हो, ऐसा कुछ नहीं है, बहुत बढ़िया फील्ड है। ये पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है कि आप कितना डेडिकेटेड हो इस फील्ड को लेके। तो सबसे पहले बात समझो, ग्रेजुएशन होने के बाद मास्टर्स करना ज़रूरी है या नहीं है, it's depend on your choice, it's depend on your purpose और it's depend on your thinking कि आपका फ्यूचर प्लान्स क्या है उसके अकॉर्डिंगली। तो कर रहे हो नहीं कर रहे हो, इट्स डिपेंड ऑन योर्स, कोई इसमें आपका इशू नहीं होने वाला है। बट इसके बाद क्या होगा कि आप जॉब करोगे चार साल, तो कहीं ना कहीं आपको जॉब करना ही पड़ेगा। अगर आपने कहीं भी इसके पहले नहीं भी जॉब किया, इंटर्नशिप अच्छे से नहीं किया, तो आपको चार साल स्पेसिफिक सीखना पड़ेगा। तीन से चार साल आपको सीखने में लग जाएंगे हंड्रेड एंड वन परसेंट। और ऐसा नहीं कि इन तीन से चार साल आप खुद की साइड नहीं करोगे, ऑब्वियस सी बात है, आप दूसरे को खुद को क्या इंट्रोड्यूस करोगे कि मैं नल्ला तो नहीं हूँ, ऑब्वियसली खुद लोगों को बताओगे कि मैं एक architect हूँ, तो कहीं ना कहीं आपको प्रोजेक्ट मिलेगा ही मिलेगा। तो वहाँ पे बस आपको पकड़ना है और अपना हंड्रेड परसेंट देना है। उसके बाद आप खुद देखना है कि एक प्रोसेस डेवलप होती जाएगी। तो जो होता है ना कि एक थॉट है कि your first impression is your last impression, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है architecture में। जैसा आपका इंप्रेशन होगा वैसा ये चीज़ होगी। तो your network is depend on your net worth. तो अच्छा नेटवर्क रखो, कॉलेज बहुत मैटर करता है कहीं ना कहीं, क्योंकि अच्छा सराउंडिंग चाहिए उसके लिए। झंडू कॉलेज में झंडू इन्वायरमेंट मिलेगा, झंडू लोग आएंगे। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि घटिया कॉलेज मतलब कॉलेज स्पेसिफाइड होता है, बट देखो कॉलेज स्पेसिफाइड नहीं होता, बट अच्छे कॉलेज में आओगे, आपका बैकग्राउंड नहीं है तो अच्छे कॉलेज में जाने की कोशिश करो, क्योंकि यहाँ पे आपका और ज़्यादा जो माइंड एक्सपांड होगा architecture को लेकर, आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, एडवांस चीज़ें सीखने को मिलेगी। तो ये एक प्रोसेस है और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ है, काफ़ी अच्छा पैसा है, बस मेहनत करनी है। पाँच छः सात साल में ये सेटअप अच्छा खासा पैसों का जम जाता है। तो भाई depends on your work, depends on your hard work कि आप एक टाइम पे कितनी साइड भी कर पा रहे हो। हो सकता है कि आप अच्छा खासा आपको काम मिलना चालू करो, आप साइड ही हैंडल नहीं कर पा रहे हो, तो ये भी चीज़ होती है। तो आप कितनी हार्डवर्क करते हो ये भी डिपेंड करता है। सो, आप जैसे जैसे आगे बढ़ोगे वैसे वैसे आप एक्सप्लोर करते होगे। और बस मैं यही चाहता हूँ कि खुद को बाउंड्रीज मत लगाओ खुद पे, एक्सप्लोर करो, मेहनत करो। ये फील्ड बहुत अच्छी है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ है और सैलरी का जो टेंशन है वो भी ऐसा कुछ है नहीं। सो I guess ये वीडियो से आपको काफ़ी वैल्यू मिली होगी, आपको समझ में आएगा कि बेसिकली क्या चीज़ है और क्या चीज़ नहीं है। सो, अगर आपको इस वीडियो से वैल्यू मिली है तो इस आ, मेरे को कमेंट करके बताओ, और अगर नया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो। So this was Veerkosare team signing off.